आज आप लोग के लिए बहुत ही एजी चिकन कीमे के कबाब बनाने जा रहे हैं जो आपको बहुत ही मज़िदार बनेगा और इंशालला आपनों को जरूर पसंद आएगा तो चलिए हम शुरू करते हैं 1.5 KG चिकन का खीमा है two tablespoon chicken tikka का मसाला हमने लिया है यह मेरे घर का बनावा है यह one teaspoon नमक है आप नमक अपने हसाब से डाल लेंगे One teaspoon गरम मसाली है one teaspoon क्रश्च चिली है one teaspoon कष्मीडी लाल मिर्च मिर्च आप अपने हसाब से चेक कर लेंगे यह दही है one tablespoon dry तही लिया है two tablespoon basin है इ तो डाल दें वना इसमें आप लाल मेच फरेश जो होती वह थोड़ा दालें तुमार्टर हमने चौक्ट कर लिया है, वन टेबल स्पून लहसन अधरक है, श्प्रिंग अनियन है, प्यास जो होती असमें रिपयास, वह हम एक पुरा पैस काट लिया है, और यह हम समें डालें, तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं तो चलिए मिक्स करना शुरू करते हैं अगर आपके पास प्रीमा बनावा है तो बहुत जल्दी बनता है अभी थोड़ा साम इसमें ऑईल डाल देंगे बज़ बनाने में इजी होगा अभी हम इसमें ऑईल एक टेबल स्पून डालते हैं इस तरह से इसको करने के बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद आप चाहें तो इसको फ्रीज में हाफ नावर रख सकते हैं सेट होने के लिए त थोड़ा से दे रहें और यह हम गार्णिश के लिए फिरन रहती चटपटा और मज़दार आप मिर्च आप अपने हसाब से डाल लें आपको बहुत ही मज़दार चटपटा चाहिए तो आप पुटी मिर्च और राइट कर लें या कश्मीरी मिर्च और ज्यादा डाल दें तो हम इसको बनाना शुरू करते हैं आपको देखाते हैं यह प्लेट लें हलका ऐसा इसमें वाइल लगा दे तो यह जब बना कर हम कबाब रखेंगे तो इसमें चिपकेगा नहीं इसलिए हम इसमें हलका सा वाइल लगा दे रहें तो यह कबाब बनाना शुरू करते हैं एक विए बॉल्ब ले आपको जिस साइज का बदाना है छोटा या बड़ा इस तरह से लें इस तरह से बॉल को ले इस तरह से इस तरह से और यह बनाने के बाद ना आप इसे आप चाहें तो हाग कुक करके तल के हल का साथ फ्रीज कर सकते हैं एक से दो महीन आराम से तो यह रखें और कच्छा नहीं रखेंगे तो पानी निकलता है तलने के वक्त तो यह हलका हाफ कुप कर लेंगे तो आपको आसानी होगी कोई भी आपका दिल चाहेगा महमान आये हैं तो आप आराम से निकालके फॉरन उसे हलका सा तेल डालके आप इसे तल सकते हैं इस तरह से बनाएं और शेप बार जो भी अपने पसंद चाहें डाल सकते हैं तोसल फेर है अपस Hello लेते हैं कबाब तो मिलते हैं तो यह देखिए पूरे कबाब रेडी हो गए है इसको हम अगर आप चाहें तो हाफ नावर फ्रिज में रख दे तो अच्छे से यह सेट हो जाएगा पैंच रहाया है हमने उस पे हम ऑई डाल के इसे तलते हैं हमने पैंच रहा दिया है इस पर डालें दो से तीन टेबुल स्पून एक और अब त्री तेबुल स्पून हम और डाल रहा है तो यह जब अच्छी तरह से गरम हो जाए हमने त्री डाल रहा है वेखिए इस तरह से मेडियम आज पर तो देंगे यह बिए अब हरके हल्की सिला सकते हैं और आईस्का इसे चेक कर सकते हैं किसी इस तरह से आए देखी इसे अब और होगा तो इसे हम अभी दो बिट चो जोते हैं पहले आपने एक लटकार आठी यह निट अब मेरा ख्याल से दो मेरे चोड़ेंगे तो ये अराम से अच्छी तरह से ये पब जाएगा पलट रहे हैं देखे इस तरह से इसी तरह से रोली सबसे देखे आप इसी को हलका कच्चा लाइके हाथ कुप करके स्वीष कर सकते हैं आपको आमने बताया था इस तरह से आप हाफ कुप करके और एक दो तीन मिनट और रखके इसे निकाल कर फंडा करकर फ्रीज कर सकते हैं आपको आराम से एक दो मिनना करेंगा देखे ये दो मिनट हो गया है इसको नफे टेक सबसे हैं यहां बिल्किल और हूं प्रेड़ी है ये तयार हो गया है तो यह थी तरह से तब बना लें शेट में यह बचे है यह ढाल देरें साइड में इ payroll the विल्ट में एक लाओ trending तो यह सब वो जाता है फिर आपको हम सर्फ पर के देखाते हैं रेडी हो गया है यह रेडी हो गया है चिकन कबाब आप लोग पसंद आएगा आप लोग बनाए और बताएं फीड़बैक दें कि यह आप लोग ने बनाए कैसा तयार हुआ और बहुत कुईक एजी रेसिपी है तो इंशालला फिर आप लोग के साथ नई और कुईक और इजी रेसिपी के साथ मिलते हैं दौाओं में याद रखीएगा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब करें और शेयर करें चलें फिर मिलते हैं अलाहाफेज झालाहाफेजाब करें बार इंशाल पर याद करें झालाहाफेज। झाल झाल